तो आज में देख रही थी, The Solution to Weight Loss दुरूव राठीन एक वीडियो बनाई है, saying it's a complete scientific guide वेट लूज करने के लिए आपको क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए और कौन सी डाइट यहाँ पर बेस्ट डाइट, आइए जानते हैं So thank you for creating that awareness बट्या उसमें जो भी डेटा है, वो सही है, आएए देखते हैं उसको तो पहली चीज दुरूव राठी अपनी वीडियो में बोल रहे हैं कि एक बैंक की तरह हमारी बोडी है, जितना हम कैलरी इस लेते हैं और जितना आउट यूज करते हैं उसका बैलन्स होने से हमारा वेट मेंट रहता है, वो आगे ये भी बोल रहे हैं कि कैलरी इन, कैलरी आउट, अगर कैलरी इन हम ज्यादा कर देते हैं तो हमारा वेट गेल हो जाता है पर क्या ये सही है, बिल्कुल नहीं तो आपको अगर वजन कम करना है या तो अपने कैलोरी का इंटेक कम करो या फिर उन्हें ज्यादा खर्च करो कैलोरी इन इस इकुल तू कैलोरी आउट या वेट लॉस इस इकुल तू कैलोरी इन लेस देन कैलोरी आउट से बड़ा कोई भी food industry का फैड नहीं है क्या 200 calorie broccoli से और 200 calorie biscuit से बराबर है, बिलकुल नहीं, I'm sure आप सब मेरे साथ एगरी करते हैं कि बिलकुल बराबर नहीं है, तो important क्या है weight loss के लिए, weight loss के लिए important है कि जो भी हम calorie दे रहे हैं, वो body में digest कैसे हो रही है, क्या वो energy बनके हमारी body के efficiency बढ़ा रही है, या वो body store कर रही है, क्योंकि वो body किसी hormonal balance से जूज रही है, या body में इतने toxins भरे हुए है, कि वो use हो नहीं पा रहा है food energy के लिए, और वो store हुए जा रहा है fat के लिए, दूसरी चीज, दुरूव राखी बोल रहे हैं अपनी वीजियो में, कि तीन तरह की exercise हम सब को करनी चाहि दूसरा stretching exercise और तीसरा strength training कौन कौन सी exercise, भागना चाहिए, means cardio करना चाहिए, strength training करनी चाहिए, weight training करनी चाहिए and stretching करनी चाहिए, पर सब को करनी चाहिए, बिलकुल नहीं, अगर हम high stress zone में हैं, अगर हम किसी भी बहुत stressful period से life में गुजरे हैं और हमने अपनी body को वापिस balance में न के state पे होती है, catabolic state पे, मतलब तूट रही फुट रही होती है, इस stage में अगर हम कोई भी ऐसी exercise करते हैं, तो body और तूटती है, और इसका काफी scientific proof available है and I'm an MBBS doctor and a fellowship in functional medicine and हम रोज देखते हैं कि जब patients को right advice दी जाती है, to stop doing these three types of exercise for three to six weeks, miracles होते है, body weight loss करना शुरू कर देती है, energy बढ़ जाती है, face glow कर जाता है, patient young लगने लग जाते है, तो ऐसा होता क्यों है, क्योंकि catabolic stage से हमें body को निकाल के anabolic stage में लेकर आना है, उसके लिए हमको करना क्या है, ऐसे लोगों को grounding करती है, नंगे पाउं मिट्टी में चल करना है, breathing करना है, पहले अपनी body को catabolic state से, neutral state पर लाना है, और फिर exercising करना है, तो exercise बुरी नहीं है, पर हर किसी को ये तीन तरह की exercises करनी है, मैं disagree करती हूँ, और थर्ड चीज़, जो दुरूव राधी ने अपनी वीडियो में बोला, कि stress का बहुत ज्यादा तालमेल है, हारे weight loss से, diabetes से, PCOD से, बिलकुल सही बोला हूँ, अचा एक final point यहाँ पर mention करना चाहूँगा, stress के बारे में, weight gain और stress में एक बड़ा link मौजूद है, जब आप ज् यह fat और sugars की craving है, वो बढ़ जाती है, पर उन्होंने आगे यह भी बोला, कि stress से दूर रही है, आप मुझे बताइए, क्या आप stress से दूर रह सकते, क्या आपका lifestyle यह होने देगा, तो करना क्या है, मैंने अपने 30 plus years की experience में देखा है, कि stress से हम दूर नहीं रह सकते, और उसका फरक भी नहीं पड़ता, फरक किस चीज का पड़ता है, हम bounce back कितनी जल्दी करते हैं, एक glass अगर आप 10 बार उठाते हैं और रखते हैं, आपकी बाजू tired नहीं होगी, राइट, अगर आप इस glass को उठाए रखते हैं, आदे गेंटे, गेंटे के लिए, तो आपकी पूरी य इना, एक्जाक्ली सेम चीज करते हैं हमारे साथ, तो लिए प्रेस करते हैं, तो अपने लव्डवान की पोटो देख सकते हैं, कोई कॉमेडी शोव देख सकते हैं, कापिल शर्मा के एक शो हैं, वो बुल, आल्यभा आईूई है, आप था बोच्ता आप्टसे की आपकाते ह मतलब पानी जादा पिना चाहिए और क्या चीज़ पानी पीना चाहिए और चाहिए और बादी बहुत सारी ग्रीन बेज़िटेबल्स और बिल्कुल सही एड्वाइज है और यहां पे मैं बोलना चाहूँगी कि दुरूव राधी ने अपनी इस वेट लॉस की साइंटिफिक गाइड में बहुत ही बढ़िया तरीके से करेक्ट इंफोमेशन शेयर किया है कि हमको कांसे फूब्स नहीं खाने चाहिए और खाने चाहिए तो बी हेल्दी ज्यादतर पैकेज़ खाना जितना हो सके आपको उतना अवोईड करना चाहिए जो फैक्टरी में बने ये अल्ट्रा प्रोसेस्ट फूड आइटम्स होते हैं उनमें सारी गलत चीज़े डली होती हैं मैदा, एड़िट शुगर, आर्टिफिशल स्वीटनर्स, पाम उयल, आर्टिफिशल फूड कलर्स, हामफुल प्रेजरवेटिव्स आईए पहले देखते हैं कि मैदा किन-किन खाने की चीज़ों में डली होती है बिस्किट्स, रस्क, मठरी, चकली, नमक पारे, फैन पफ, समोसा, कचोडी, पाव भाजी, वड़ा पाव, आलू पैटी, होट डॉग, भटूरे, कुल्चा, तंदूरी रोटी, नान, माला बार पराथा, पीज़ा, डोनट्स, चाउमिन, स्प्रिंग रोल्स, मोमोज, जले भी, घेवर, गुलाब जामून, पैनकेक्स, मॉफिन, केक्स, सैंडविच, पूफ, इन फैक्ट, आपके फेवरेट तंदूरी मसाला चाप में भी 40% मैदा होती है, पर इबाकी और खलाब चीज़े किन खाने के आइटम्स में होती है, बैड ओल, जो डीप फ्राइड चीज जिसमें बहुत कम घी या बटर डला हो, इडली, उपमा, पोहा, धोकला, ओमलेट, मूंग डाल चीला, डोसा, उत्तपम जो बहुत कम बटर में बना हो, दूद, दही, लस्सी, बॉयल अंडे, नैचुरल फ्रूट जूस, चीकू शेक, अंजीर शेक, मीसी रोटी, तवा पर वेट लास कर पाएंगे, और बॉडी अपने आप, आपको अप्टिमम वेट पर ले आईए, तो वो कौन से फूड्स हैं, जैसे आलिया भट ने बोला है, कि वेजेटेबल्स खाने चाहिए, बिल्कुल सही, वो ही दुरूगराथी भी बोल रहे है, पूजा मकीजा ने बोल बोला था, इन्होंने कहा कि फैट्स आपको फैट नहीं बनाते हैं, बलकि ज्यादा फैट खाना और गलत प्रकार का फैट खाना आपको फैट बनाता है, और वो भी बोल रहे हैं कि हमें गुड़ फैट्स खाने चाहिए, पर वहाँ पर एक कैच है, वो बोल रहे हैं कि हमार मस्टर्ड ओयल देसी घी और क्यों वह वाले ओयल में रेकमेंड करती हूं क्योंकि उनका smoking point हाई होता है और हमारी इंडियन कुकिंग सारी हाई हीट पर होती है extra virgin olive oil का smoking point कम होता है तो अगर आप वो salads पे use करें परफेक्ट अगर आप food sauté कर रहें vegetables and बाद में gas बंद करके उसको डालें परफेक्ट पर अगर आप इंडियन तरीके से उसमें अपना masala भूलेंगे no क्यों क्योंकि smoking point high होने से oxidation हो जाती है and वो oil अच्छा खासा हमारी body को नुक्सान पहुंचाने लग जाता है having said that दुरूब राधी ने अपनी वीजियो में बोला है कि हमें माइदा नहीं खाना चाहिए हमें शुगर नहीं खानी चाहिए हमें deep fried foods नहीं खाने चाहिए most importantly क्योंकि वो refined oils में fry होते हैं जियादा तर packaged खाना जितना हो सके आपको उतना avoid करना चाहिए जो factory में बने ये ultra processed food items होते हैं उमें सारी गलत चीजे डली होते हैं मेदा, added sugar, artificial sweeteners, palm oil, artificial food colors, harmful preservatives बिल्कुल सही बात है शुगर नहीं खानी चाहिए, मेदा नहीं खाना चाहिए, deep fried foods नहीं खाने चाहिए हमें processed foods नहीं खाने चाहिए कच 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 जैसे ही आवाज आती है, अगर हमें packet कोल के कुछ खाना पड़ता है तो वह हमें बिल्कुल नहीं खाना चाहिए और वही पर दुरूब राठी ने हमें ये भी बताया है कि जब हम थोड़ी देर के लिए इन चीज़ों को नो कर देते हैं उने अपना 30-day challenge दिया है जिसने भी वो किया होगा challenge I'm sure बहुत positive feel किया होगा 30-day challenge को पूरा करने के बताना आप comments में लिखकर ही कि कितना transformation देखा आपने अगर हम 30 days तक वो नहीं खाते हैं तो actually हमारा वो खाने का मन ही नहीं करता है So thank you तो वो वाली चीज बिलकुल सही बोलीगी हमें follow करनी चाहिए और हम क्या खा सकते हैं वो भी उनने बहुत अच्छे से बताया है हम वड़ा कह सकते हैं हम दोसा खा सकते हैं हम चीला खा सकते हैं हम रोटी खा सकते हैं बहुत सारे अलग grains की जिसमें वीट थोड़ा कम हो जाए तो वो बहुत ही बहुत ही सही advice है हमें follow करनी चाहिए हमें अपने आपको hydrated रखना चाहिए पर hydration में cold drinks अगरा खाने से क्या होता है उसमें बहुत सारा sugar भरा हुए है तो वो हमें नहीं खाना चाहिए और जाते जाते एक चीज और धुबराठी नहीं थीक है जो मुझे लगता है कि सब के लिए नहीं ठीक है उन्होंने बोला है कि keto diet का कोई फाइदा नहीं है थोड़े दिन आपको फाइदा करेगा फिर नहीं करेगा दोस्तों मैं यह आपको बताना चाहती हूँ कि मैंने keto पे बहुत रिसर्च किया और मैंने cyclic keto किताब बे लुखी क्यों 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 क्योंकि keto को सही करने का तरीका है उसको cyclically कर पाना बट हाविंग सेट डाट किन लोगों को keto कर के बहुत जादा फाइदा होगा जिनका भी insulin resistance है उसे उनको fatty liver हो सकता है उनको PCO हो सकता है वो diabetic हो सकते है उनका dyslipidemia हो सकता है खराब cholesterol बड़ा हुआ है hypertension हो सकता है यह सब insulin resistance है पर अगर insulin resistance के साथ stress का hormone cortisol या उनका thyroid hormone सब को पता है हमारी body का CEO है वो ठीक नहीं है हमें keto नहीं करना चाहिए हमें पहले 6 हफते अपना cortisol और thyroid को balance करना चाहिए by eating a balanced healthy diet सब कुछ जो बताये गया आपको 6 हफते के बाद अगर आपका cortisol ठीक आ जाता है thyroid आपने ठीक कर लिया है supplement के साथ या बिना supplement के that is the time अगर आपका भी insulin resistance है तो आप keto करिये उसको cyclic keto बना के करिये and you will see miracles happening in your health thank you all the best stay healthy stay diabetes free and join me in my mission of making India diabetes and obesity free with awesome gut health क्योंकि gut health है जिसकी वज़े से एु पुली है पुझ एुझा क्युद è democrat